Application of CSS, CSS के एप्लीकेशंस को जान लेते हैं, यानी कि इसके जो है अनुप्रयोग क्या क्या हो सकते हैं। तो देखिए CSS time को सेव करता है। अब CSS time को सेव क्यों करता है, आपको मैं यहीं पे दिखाता हूँ। अगर मान लो यहाँ पे आपको H1 लेना है 50 जगह, तो आपने H1 को सिर्फ एक बार डिफाइन की हो, इसका मतलब है कि इस टैग को आपने एक बार लिखे हो और 50 टैग के लिए आप एक बार लिख रहे हैं, यानी कि टाइम आपका जो 49 बार जो लिख रहे थे उसका टाइम आपका बच चुका है, यानी कि टाइम को काफ़ी सेव हो जाता है। यहाँ पे CSS को लिखने में आपका टाइम काफ़ी बच जाता है। तो यहाँ पे हम सिंपल बोल सकते हैं टाइम को बचाने के लिए। दूसरा, पेज लोड करने में फास्ट, ठीक है। मान लो ये हमने H1 को अभी यहाँ लिए है, हो सकता है हम एक्सटर्नल इंटरनल मतलब जो एक्सटर्नल CSS है उसको उपयोग करें। तीन प्रकार की CSS होती है, आगे हम देखने वाले हैं। एक तो होती है इनलाइन, जो कि आपको HTML के एलिमेंट के अंतर्गत देखने को मिलती है। दूसरी होती है इंटरनल, जो कि आपको हेड टैग के अंतर्गत स्टाइल जो टैग है उसके अंतर्गत देखने को मिलती है। तीसरी होती है एक्सटर्नल स्टाइल शीट, जो कि हम .css file के नाम से सेव करके उसमें इस प्रकार के जो एलिमेंट है या फिर क्लास है या फिर ID है, इस सेलेक्टर के माध्यम से जो प्रॉपर्टी और वैल्यू है वो डिफाइन करते हैं, तो वो एक अलग होती है। तो अगर हम एक्सटर्नल स्टाइल शीट का उपयोग करते हैं और हमारे पास 20 वेब पेज है, तो 20 वेब पेज के लिए एक्सटर्नल स्टाइल शीट में हमने एक ही फाइल में क्या करें हैं, पूरी स्टाइल शीट को डिस्क्राइब कर दी है और वो हर जगह उसको लिंक टैग के माध्यम से हमने अप्लाई कर दी है। तो हमारे पेज का लोड जो है काफ़ी कम हो जाएगा, यानी कि हर एक पेज में जो कोडिंग है बहुत ही कम देखने को मिलेगी, और कोडिंग कम देखने को मिलेगी पेज हमारा लोड होने में काफ़ी कम समय लेगा, यानी कि पेज लोड फास्टर, ठीक है। ईजी मेंटेनेंस, अब वही बात है कि जब हम एक ही जगह सारी स्टाइल शीट को डिस्क्राइब करेंगे तो हमको हर जगह मेंटेनेंस करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे 20 वेब पेज या 50 वेब पेज है तो हमको सिर्फ एक ही स्टाइल शीट या एक ही पेज में स्टाइल शीट को मैनेज करना होगा, तो ईजी मेंटेनेंस यहाँ देखने को मिलता है। तो ये बेसिक कुछ चीज़ें हैं, आप जितना बताओगे उतना ही कम मिलेगा। आप CSS पढ़ते जाओ, आपको बहुत सारी चीज़ें समझने को मिलेगी या जानने को मिलेगी। अब इसको पढ़ने वाले कौन होने चाहिए, तो इसको मैंने पहले बता चुका हूँ कि हर एक स्टूडेंट जो कि अपने वेब पेज को या वेब डेवलपर या वेब डिज़ाइनर बनना चाहता है, अपने वेब पेज को अट्रैक्टिव बनाना चाहता है, पर्सनल ब्लॉग है, जो भी चीज़ है, तो उसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है CSS। दूसरी चीज़, एक प्रोफेशनल होता है जो कि वेब डिज़ाइनर के क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है, तो उसको पढ़ना ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये दो व्यक्ति है जो पढ़ सकते हैं। और पढ़ने के लिए क्या क्या ज़रूरी है, मतलब आप CSS पढ़ने वाले हो तो आपको उसको पढ़ने से पहले क्या चीज़ें जानना ज़रूरी है। कोई भी चीज़ होती है ना कि जैसे आप अगर कॉलेज पढ़ रहे हो तो कॉलेज पढ़ रहे हो तो आपके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए? कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट आपके पास में 12th होना ज़रूरी है। तो ये हो गई आपकी रिक्वायरमेंट एजुकेशन की। उसी प्रकार यदि आप कहीं जॉब करने जा रहे हो तो जॉब करने के लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या होने चाहिए कि मतलब कोई स्किल होना ज़रूरी है या फिर कोई डिग्री या डिप्लोमा होना ज़रूरी है, ठीक है। ये चीज़ हो गई रिक्वायरमेंट। उसी प्रकार CSS पढ़ने के लिए, मतलब CSS आपको पढ़ना है तो CSS के लिए रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए, तो क्या क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए? सबसे पहले उसको जो है एक टेक्स्ट एडिटर के साथ फैमिलियर होना चाहिए। मतलब वर्ड प्रोसेसिंग क्या होती है, टाइपिंग, एडिटिंग, फॉर्मेटिंग, जो भी चीज़ है। जैसे मान लो हम अभी यहाँ पे काम कर रहे हैं सबलाइम में, तो ये टाइपिंग सुधारना, टाइप करना, बहुत सारी चीज़ इसमें हमने अभी देखे। तो बेसिक जो चीज़ें हम टाइप करने से रिलेटेड होती है उसे वर्ड प्रोसेसिंग बोलते हैं। और वर्ड प्रोसेसिंग मतलब होता है टेक्स्ट एडिटर में काम करना। तो सबसे पहली चीज़ जो होती है टेक्स्ट एडिटर के साथ फैमिलियर होना चाहिए, टेक्स्ट एडिटर में काम करते बनना चाहिए। जैसे कि उसको कोई भी टेक्स्ट एडिटर में ना बने तो उसको नोटपैड चलाते बनना चाहिए, नोटपैड सबसे शुरू वाला, या फिर नोटपैड प्लस प्लस बनना चाहिए, या फिर उसको सबलाइम जो अभी मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ वो चलाते बनना चाहिए। तो ये पहली कंडीशन। दूसरा, उसे डायरेक्टरी और फाइल्स बनाते बनना चाहिए। डायरेक्टरी मतलब हम सिंपल अगर देखें तो देखिए यहाँ राइट क्लिक करके हम न्यू करके एक फोल्डर बनाते हैं, इसे डायरेक्टरी बोलते हैं। और इस फोल्डर के अंदर जैसे हम यहाँ वेब पेज वाला फोल्डर बनाएं तो इस वेब पेज वाले फोल्डर में एक फाइल बनाते बनना चाहिए, कॉपी पेस्ट करते बनना चाहिए, कॉपी करके पेस्ट करते या कट करके पेस्ट करते बनना चाहिए। तो ये बेसिक चीज़ें बनना चाहिए, ठीक है, ये सबसे बनती होगी। उसके अलावा नेक्स्ट जो है एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी यहाँ नेविगेट करते बनना चाहिए। एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी यानी कि एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में आसानी से कैसे जाया जाए वो बनना चाहिए। साथ ही आप उसको जो है internet ब्राउजिंग करते बनना चाहिए, ठीक है। जैसे कि internet एक्सप्लोरर तो अभी बंद हो चुका है, आप इसकी जगह एज ले सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एज। उसके अलावा फायरफॉक्स हो गया, हमारा सबसे ज़्यादा जो चलता है वो चलता है गूगल क्रोम। तो गूगल क्रोम ये जो बेसिक जो वेब ब्राउज़र है इनमें काम करते बनना चाहिए ताकि आप वेब पेज को बनाएं और मैनेज कर सकें। साथ ही उसको एक वेब पेज का स्ट्रक्चर बनाते बनना चाहिए HTML या XHTML के माध्यम से। तो HTML हमने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो I hope आपने HTML पढ़ा होगा और आपको स्ट्रक्चर बनाते भी बनता होगा। तो ये बेसिक कंडीशन है। अगर ये आपकी बेसिक कंडीशन कंप्लीट है तो आप CSS पढ़ने में आपको काफ़ी अच्छा फील होगा। यदि कोई व्यक्ति इनसे फैमिलियर नहीं है, मतलब उसको वेब पेज का स्ट्रक्चर बनाते नहीं बनता, तो वो CSS पढ़ने में उसको काफ़ी कठिनाई होगी। तो आप पहले ध्यान दीजिए, आप पहले जाकर प्लेलिस्ट से HTML को सीख लीजिए, अगर नहीं सीखा तो उसके बाद आप CSS के वीडियो देख लीजिए। चलिए आगे चलते हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं CSS के सिंटेक्स की। सिंटेक्स का मतलब होता है प्रारूप। क्या होता है? प्रारूप। मतलब CSS के टैग लिखने के लिए या CSS को उपयोग करने के लिए हमारे पास में क्या प्रारूप होना चाहिए, उसी को क्या बोला जाता है, उसी को सिंटैक्स बोला जाता है। तो CSS के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी है। मतलब CSS के प्रारूप में या फिर सिंटैक्स में तीन मुख्य पार्ट्स होते हैं जिसे हम बोलते हैं सेलेक्टर, प्रॉपर्टी और वैल्यू। तो सेलेक्टर हर एक उस चीज़ को बोल सकते हैं जो हमारे HTML tag का नाम है, जैसे h1 हो गया, जैसे टेबल हो गया, या फिर हम बोल सकते हैं बहुत सारी चीज़ें, जैसे बॉडी टैग हमने लिखे तो बॉडी के लिए हमने अभी डिफाइन करे थे, ठीक है। हम p tag लिख रहे हैं तो p tag के लिए हम प्रॉपर्टी डिफाइन कर सकते हैं, मतलब जो सेलेक्टर है। तो सेलेक्टर मतलब समझ गए आप, HTML के हर एक एलिमेंट जो हम उपयोग करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, सेलेक्टर। और HTML के एलिमेंट के अंदर हम एट्रीब्यूट देते थे, उसी के बदले हम जो CSS है वहाँ पे प्रॉपर्टीज़ डिफाइन करते हैं, ठीक है। और प्रॉपर्टी में क्या काम किया जाएगा उसके लिए वैल्यू डिफाइन करते हैं। तो ये तीन चीज़ मिलकर, यानी कि सेलेक्टर, प्रॉपर्टी और वैल्यू, ये तीन चीज़ मिलकर हमारा क्या बनाते हैं, CSS का सिंटैक्स बनाते हैं। चलिए आगे समझते हैं CSS के सिंटैक्स में। तो यदि हम टेबल में कोई चीज़ उपयोग कर रहे हैं तो देखिए टेबल के लिए हम जो है टेबल टैग उपयोग करते हैं। तो टेबल के लिए यहाँ पे जब हम CSS लिखते हैं तो टेबल नाम से हमने क्या ले लिए हैं, सेलेक्टर ले लिए। अब करली ब्रैकेट स्टार्ट करें तो उसकी बॉर्डर क्या होनी चाहिए टेबल की, तो बॉर्डर मतलब हो गया प्रॉपर्टी। बॉर्डर में देखिए कॉलन लगाए, कॉलन मतलब समझते हैं ना आप, कॉलन डैश एप्लीकेशन लिखते हैं तब कॉलन लगाते हैं ना, कॉलन वाला जो है हम लगाए और 1 पिक्सल उसकी विड्थ होना चाहिए, उसका कलर रेड होना चाहिए और उसका जो स्टाइल है सॉलिड होना चाहिए। इन तीनों को आगे पीछे भी कर सकते हैं यहाँ पे। इन तीनों को मिलाकर हमारे पास बन जाती है वैल्यू, यानी कि बॉर्डर के अंतर्गत इसको शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी बोलते हैं, बॉर्डर की शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टीज़ को बोलते हैं। अब इसको लॉन्ग में भी लिख सकते हैं, जैसे बॉर्डर की विड्थ क्या होनी चाहिए, बॉर्डर कलर क्या होना चाहिए, बॉर्डर की स्टाइल क्या होनी चाहिए, ये तीनों जो है अलग अलग भी ले सकते हैं। तो बॉर्डर हो गया प्रॉपर्टी, बॉर्डर की वैल्यू ले लिए और सेमी कॉलन लगा के करली ब्रैकेट एंड कर दिए। तो ये जो कंप्लीट है, कंप्लीट को हम क्या बोलेंगे, यहाँ पर सिंटैक्स बोलेंगे। समझ में आ गया होगा आपको सिंटैक्स मतलब क्या है। सिंटैक्स मतलब होता है CSS में काम करने का प्रारूप, या CSS को कैसे अप्लाई करते हैं उसका प्रारूप। तो किस किस से मिलकर बना वो, selector, property, value 1, value 2, value 3, कुछ भी हो सकता है, एक हो सकता है, 4 हो सकते हैं, 5 हो सकते हैं। तो इन्हें बोलते हैं, इस कंप्लीट को बोलते हैं डिक्लेरेशन, यानी सेलेक्टर हो गया, सेलेक्टर को डिक्लेयर करना, और पूरे से क्या बन गया, सिंटैक्स। I hope आपको सिंटैक्स समझ में आया होगा। इसी के प्रारूप के अनुसार हम जो है आगे सारी स्टाइल को अप्लाई करने वाले हैं। अब यहाँ देखिए सेलेक्टर के कुछ टाइप होते हैं, इनको हम एक एक करके यहाँ देखेंगे। सबसे पहला the type selector. The type selector मतलब होता है जो HTML के एलिमेंट है उसी के माध्यम से हम जो है नाम डिफाइन कर देते हैं और उसकी प्रॉपर्टी और वैल्यू डिफाइन कर देते हैं। जैसे कि हमने अभी देखे थे क्या, H1 हमने लिए थे और H1 का हमने कलर दे दिए थे। और अगर यूनिवर्सल सेलेक्टर हम लेते हैं तो यूनिवर्सल के लिए सिर्फ स्टार लगाते हैं, मतलब हमने H1 लगाए ना, यहाँ पे हम स्टार लगाते हैं और जितनी भी चीज़ें हमने जो वेब पेज में ली है उनके लिए कलर यहाँ पे हो जाएगा एक सा। जैसे हम वेब पेज में चलते हैं तो यहाँ देखिए H1 लिए और H1 के बाद हम ले लेते हैं P ले लेते हैं और P को हम दे देते हैं यहाँ पे this is para, ठीक है। उसके बाद और क्या ले लेते हैं हम, एक दो चीज़ और ले लेते हैं, जैसे H2 ले लेते, ठीक है, H2 ले लेते, this is हेडिंग 2। उसके बाद हम ले लेते हैं एक H3, एक H3 ले लेते हैं और this is heading 3। ये हमने क्या लिए हैं, H1, H2, H3 और एक पैराग्राफ लिए। यदि हम इन सबको क्या कर दें, कमेंट कर देते हैं। देखिए कमेंट करने के लिए आपको स्लैश स्टार पहले लगाना है और स्लैश स्टार बाद में, तो उनके बीच की जितनी भी चीज़ें वो कमेंट में हो जाएगी। और कमेंट आपको पता क्या होता है, कमेंट का मतलब होता है ब्राउज़र उसको इग्नोर कर देगा, यानी कि ये रन नहीं करेगा। अब हम यहाँ स्टार, पहले तो हम H1 लिए थे तो H1 वाला the type selector आपको समझ में आ गया, हमने पहले उपयोग कर लिया, ठीक है। हम ले लेते हैं यहाँ पे स्टार, और स्टार लगा के हम यहाँ पे ले लेते हैं कलर, और कलर ले लेते हैं क्या, जैसे येलो, येलो ले लिए हमने, स्टार लगाकर सिर्फ कलर येलो लिए हैं और हमने यहाँ 4 एलिमेंट लिए हैं। जब हम इसको रन कराते हैं ओपन ब्राउज़र, तो यहाँ देखिए इसका कलर भी येलो आ रहा है, दूसरे पैराग्राफ का कलर भी येलो आ रहा है, इसका भी कलर येलो आ रहा है और इसका भी कलर येलो आ रहा है, यानी कि चारों चीज़ों का कलर हमको येलो देखने को मिल रहा है। तो यूनिवर्सल सेलेक्टर इसलिए बोला जाता है क्योंकि जो भी इसके अंदर डिफाइन किया जाएगा वो जितने भी टैग होंगे, अगर उनके लिए पर्सनली कोई स्टाइल शीट उपयोग नहीं की गई है तो वो सबके लिए अप्लाई कर देगा। जैसे यहाँ हम कर देते हैं ब्लू, क्या कर देते हैं, ये ब्लू कर देते हैं, ठीक है, ये ब्लू हमने कर दिया और यहाँ जाकर रिफ्रेश करो तो देखिए सभी के लिए ब्लू आ गया। तो यूनिवर्सल सेलेक्टर आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट, हमको the class selector देखने को मिलता है। The class selector मतलब होता है कोई डिव हम बनाते हैं तो डिव बनाते हैं उसके नाम से हम जो है उसकी आईडी डिफाइन कर देते हैं या उसकी क्लास डिफाइन कर देते हैं। तो क्लास के लिए डॉट से डिफाइन किया जाता है, ठीक है, जब इसका सेलेक्टर डिफाइन करते हैं, और आईडी के लिए हैश से डिफाइन किया जाता है। चलिए दोनों का उपयोग करते हैं। यहाँ पे हम चलते हैं यहाँ और अलग से एक डिव बनाते हैं। इनको मैं हटा देता हूँ, ये सारी चीज़ें मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है, ये हटा दिया और यहाँ सिर्फ मैं एक डिव ले लेता हूँ। अच्छा, यहाँ चलते हैं, यहाँ डिव लेते हैं। तो डिव मतलब आप समझ गए, डिव मतलब होता है एक डिवीज़न, ठीक है। और डिव में हम ले लेते हैं पहले क्लास, और क्लास का नाम दे देते हैं हम, ये मेन क्लास है तो मेन दे देते हैं यहाँ पे, और डिव के अंदर लिख देते हैं एक h1 में लिख देते हैं, ठीक है, h1 में लिख देते हैं this is div, ठीक है, इस प्रकार से। और इसको जब हम रन कराते हैं तो देखिए this is div, पर डिव के नीचे आसपास कुछ भी नहीं आ रहा, और ऊपर वाले जो टैग हैं इनको मैं हटा देता हूँ अभी फ़िलहाल। अब देखो ज़रा रन करके, तो देखिए this is div. अब ये डिव जो है वो अपने लिए, यानी कि हमने क्लास ली है तो हमको क्लास सेलेक्टर लेना पड़ेगा, और क्लास सेलेक्टर के लिए डॉट से डिफाइन किया जाता है। तो देखिए यहाँ क्लास को हमने मेन नाम दी है और स्टाइल के अंदर जाके हम जो है मेन नाम से क्या कर लेते हैं, डिफाइन कर लेते हैं। तो इसकी विड्थ क्या होनी चाहिए, इसकी विड्थ होनी चाहिए, जैसे मान लो हमने विड्थ दे दी है 300 पिक्सल, या फिर हम दे देते हैं 400 पिक्सल, ठीक है। उसकी हाइट क्या होनी चाहिए, हाइट होनी चाहिए 200 पिक्सल, ठीक है। इसकी बॉर्डर क्या होनी चाहिए, बॉर्डर होनी चाहिए जैसे 5 पिक्सल होनी चाहिए और डॉटेड होना चाहिए, डॉटेड है, सॉलिड है या फिर जो है डैश्ड है, तीन चीज़ें हम उपयोग कर सकते हैं। डॉटेड होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा इसका कलर क्या होना चाहिए, कलर होना चाहिए इसका डार्क ब्लू कर देते हैं, ठीक है। चलिए इतना करके देखते हैं। और इसके अलावा इसकी मार्जिन भी दे सकते हैं। मार्जिन जो है, मार्जिन होती है आउटसाइड से, यानी कि बॉडी से इसकी दूरी कितनी रहेगी, इसको बोलते हैं मार्जिन। तो मार्जिन को हम अभी कर देते हैं ऑटो, ठीक है। अब यहाँ देखिए हमने मेन डॉट मेन के नाम से क्लास डिफाइन किया और क्लास को क्लास से यहाँ पे मेन को हमने पहले से इसका नाम दे दी थी, यानी कि इस डिव में जो क्लास है इसका नाम क्या है, मेन है, और मेन नाम से हमने जो प्रॉपर्टीज़ है वो डिफाइन कर लिए और उसको वैल्यू प्रोवाइड कर दिए। अब देखिए तो यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए 400 हमने ले लिए, 400 लेने की बजाय हम यहाँ पर थोड़ा कम ले लेते हैं, 400 की जगह हम ले लेते हैं 300। तो देखिए यहाँ जो है वो डिव आ चुकी है। अब इसके अंदर जो टेक्स्ट है वो कैसा आ रहा है, देखिए इससे चिपक कर आ रहा है। तो टेक्स्ट के लिए भी हम क्या दे देते हैं, पेडिंग दे सकते हैं। यहाँ पे पेडिंग भी होती है, तो पेडिंग के लिए आप जो है 20 पिक्सल जो है सभी के लिए दे दो, मतलब चारों दिशाओं में, इधर भी 20, इधर भी 20, इधर सब तरफ 20 20, ठीक है। तो इस प्रकार से हम जो है पेडिंग दे सकते हैं। इसके अलावा इसका बैकग्राउंड कलर भी दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ तो हम आगे पढ़ेंगे। अभी बैकग्राउंड कलर दे देते हैं लाइट येलो, चलिए लाइट यहाँ पे ग्रे कर देते हैं, ठीक। देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है। इसके अलावा हम एक और डिव लेते हैं और उसको यहाँ पे नीचे यहाँ ले लेते हैं एक डिव और डिव में हम जो है इसका आईडी से डिफाइन करते हैं, आईडी, और आईडी को हम दे देते हैं मेन वन, ठीक। उसके अलावा यहाँ पे हम फिर h1 लेते हैं और h1 लेके हम क्या कर देते हैं, this is second div, ठीक है। और यहाँ पे इसको करते हैं हम रन। तो नीचे देखिए कुछ भी नहीं आ रहा। पहले इसकी हाइट कम कर देते हैं, हाइट इसकी कर देते हैं 100, ठीक है। तो अब देखिए इस डिव में भी काम होना चाहिए। इस डिव के लिए हम फिर से डिफाइन करेंगे। यहाँ नीचे देखिए अब डॉट ना लगाकर हम हैश से करेंगे और मेन वन लेंगे, ठीक है। वैसे सेम टू सेम, ये मैं अभी फ़िलहाल कॉपी कर देता हूँ, क्यों? क्योंकि टाइम बचेगा। तो 300 पिक्सल, 100 पिक्सल, ठीक है, 5 पिक्सल इसका, और डार्क ब्लू की जगह इसमें कर देते हैं हम डार्क रेड, डार्क रेड कर देते हैं, ठीक है। मार्जिन ऑटो कर देते हैं, पेडिंग, और इसका कलर जो है हम कर देते हैं क्या, येलो, ठीक। अब देखिए हमने हैश मेन के साथ में लिए तो यहाँ पे देखिए आईडी के साथ में यहाँ उपयोग कर लिए, और यदि हम डॉट के साथ लेते हैं डॉट मेन तो यहाँ पे हमने क्लास के नाम से उपयोग कर लिए। अब हम इसको सिंपल रन करते हैं तो आप देखिए दोनों काम कर रहा है, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो है मार्जिन क्या होनी चाहिए, ऑटोमेटिक कर दी हमने, चाहे तो हम मार्जिन बढ़ा सकते हैं। हम आगे देखेंगे बॉक्स मॉडल जब हम बनाएंगे तो यहाँ पे आपको समझ में आया होगा कि जो हमने सेलेक्टर उपयोग करे हैं, एक तो हमने एलिमेंट सेलेक्टर उपयोग करे, एक यूनिवर्सल, एक हमने डॉट के साथ उपयोग करे जिसे क्लास सेलेक्टर बोलते हैं, एक हमने हैश के साथ उपयोग करे जिसे हम आईडी बोलते हैं। और डॉट वाले को क्लास से यहाँ पे डिफाइन किया जाता है एट्रीब्यूट के रूप में, और हैश वाले को आईडी के रूप में डिफाइन किया जाता है। ये चीज़ आपको क्लियर हुई। तो यहाँ हमने सेलेक्टर को देखें। अब देखिए एक सेलेक्टर और होता है जिसे हम बोलते हैं ग्रुपिंग सेलेक्टर। ग्रुपिंग सेलेक्टर का मतलब होता है जैसे आप मान लो एक से अधिक एलिमेंट में काम कर रहे हो। यूनिवर्सल के माध्यम से हमने देखे थे कि जितने भी एलिमेंट उपयोग करे हैं सभी में एक जैसी फॉर्मेटिंग हो जाए, ठीक है, जिसको हमने स्टार से डिफाइन करे थे, स्टार से डिफाइन करे थे, और इसके अंदर जो भी डिफाइन करे हैं वो सब जितनी भी चीज़ें वेब पेज में उपयोग है सभी के लिए उपयोग हो जाए। पर हम कुछ पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए यहाँ पर स्टाइल डिफाइन करना चाहते हैं, तो जैसे H1, H2 और H3 में कॉमन रहना चाहिए, ठीक है। तो इनके लिए हम कॉमा लगा लगा 3 लिख दिए और देखिए करली ब्रैकेट लगा, करली ब्रैकेट एंड कर दिए। कलर क्या होना चाहिए, फॉन्ट वेट क्या होना चाहिए, letter spacing, margin bottom, text transform, ये सारी चीज़ें जो होगी इन तीनों में बस अप्लाई होगी। तो ग्रुप का मतलब क्या होता है, एक से अधिक, और यहाँ H1, H2, H3 एक प्रकार का ग्रुप है, तो इसलिए इसको ग्रुप सेलेक्टर बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारे सेलेक्टर, यहाँ पांचों सेलेक्टर हमने पढ़े और बहुत होते हैं, पर हमारे लिए बेसिक हमने ये देख लिए। चलिए ये तो आप उपयोग कर लेना, ये हम आगे और बहुत बार उपयोग करेंगे। इसके पहले हमने जो है यहाँ पे H1 जो एलिमेंट सेलेक्टर है वो देख लिए, फिर उसके बाद यूनिवर्सल सेलेक्टर देख लिए, फिर क्लास सेलेक्टर, फिर ID selector. तो ये चारों देख लिए, पांचवा आप उपयोग करिए, आपको समझ में आ जाएगा।